गुड इवनिंग गाइस, आज के इस वीडियो में आपको verbs के फॉर्म को याद करने की एक बढ़िया ट्रिक बताऊंगी। अगर वो ट्रिक को आप अप्लाई करते हैं अपने स्पोकन english में तो आप बढ़िया तरह से वर्ब के फॉर्म को याद कर पाओगे। अब अगर हम english बोलने की शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले क्या सीखते हैं? टेंसेस सीखते हैं, मॉडल सीखते हैं। लेकिन टेंसेस और मॉडल्स को बनाने के लिए verbs के फॉर्म का आना तो ज़रूरी है, तो क्यों ना verbs के फॉर्म को ही याद किया जाए। चलो रट रट के हम verbs के फॉर्म को याद भी कर लेते हैं, तो क्या आप ज़्यादा दिन तक उस verbs के फॉर्म को याद रख पाओगे? नहीं। अगर हम दो तीन बार अगर उसे रट भी लेते हैं तो लास्ट में हम उसे भूलना ही होता है। तो आज मैं ऐसी ट्रिक बताऊंगी जिससे आप verbs के फॉर्म को याद करना भूलोगे ही नहीं। आप बिना याद किए भी उसे पहचान जाओगे कि कहाँ पर किस वर्ब का यूज़ करना है और किस तरीके से करना है, और ये भी पहचान जाओगे कि कौन सा वर्ब है। उसे करते हैं। सबसे पहले आप ये बताइए verbs कितने टाइप के होते हैं? verbs के टू टाइप होते हैं, एक होता है रेगुलर वर्ब एंड सेकंड होता है इरेगुलर वर्ब। आप हमेशा ये बात याद रखिए, अगर आप english बोलना चाहते हैं तो आपको 100% वर्ब याद रहना चाहिए, जिसमें ज़्यादा ज़रूरी 95% आपको रेगुलर वर्ब आने चाहिए और 5% आपको इरेगुलर वर्ब आने चाहिए। कहते हैं रेगुलर वर्ब। तो सारे टीचर क्या बोलते हैं कि रेगुलर वर्ब में आप ईडी लगा दो, रेगुलर वर्ब का काम खत्म। बिल्कुल नहीं, रेगुलर वर्ब को भी याद करने का ट्रिक होना चाहिए। आप सभी वर्ब में ईडी तो लगाते हो, जैसे मैं यहाँ पर कुछ एग्जांपल, पहला एग्जांपल ड्राई। एट। अब ये बताइए ये verbs कैसे बनेंगे? सब में डी लगाना है, चलिए हम सब में डी लगाते हैं। इसमें भी डी लगाना है तो हम लिखेंगे D, D R Y E D. इसमें भी ई डी लगाना है तो P L A Y E D लगा देंगे। इसमें भी ई डी लगाना है तो हम लगा देंगे ई डी लगा दिए। इसमें भी ई डी लगाना है, चलिए इसमें भी ई डी लगा दिए। तो क्या ये सारे सही है? हमारे सारे टीचर ने क्या सिखाया है कि रेगुलर लास्ट में ईडी लगा देना बेटा, काम खत्म हो जाएगा। यही तो हमारे टीचर ने हमें सिखाया है, गलत सिखाया है। ऐसा नहीं होता है। हाँ मानती हूँ कि सबके लास्ट में ईडी आपको देखने को मिलता है, बट ईडी लगाने का भी फॉर्मूला होता है ना। ड्राई में आपने ईडी लगा दिया तो क्या ये सेकेंड फॉर्म बन गया या थर्ड फॉर्म बन गया? बिल्कुल नहीं, ये गलत हो गया। प्ले में आपने ईडी लगा दिया तो ये सही बन गया, से में ईडी लगा दिया तो ये गलत बन गया, पैट में ईडी लगा दिया तो ये गलत बन गया। क्यों? इसमें भी हम लोगों ने ईडी लगाया तो ये राइट हो गया, बाकी सब रॉन्ग क्यों हो गया? क्योंकि यहाँ वाई एज इट इज आप इसका यूज नहीं कर सकते, यहाँ पे टी का आप एज इट इज यूज नहीं कर सकते, इसे चेंज करना पड़ता है। बट क्यों चेंज करें? हमें सिखाया गया है कि लास्ट में एडी लगाओ, हम एडी लगा दिए तो क्यों गलत हुआ? इस पे आपको क्वेश्चन आना चाहिए कि एडी ऐसा क्यों, हम लोगों ने एडी लगाया तो क्यों गलत हो गया, आखिर क्यों चेंज करना है, क्यों वाई को चेंज करना है, एज इट इज नहीं उतारना है। तो चलिए आज ये सभी पे हम डिस्कस करने वाले हैं, सभी रूल को सीखेंगे कि वाई को आखिर चेंज क्यों किया जाता है, सिलेबल क्या होते हैं, कब किसका यूज़ कहाँ किया जाता है। कभी-कभी आपने देखा है जब आपके लास्ट लेटर होते हैं, जैसे कि आपने स्टॉप देखा होगा, इसका सेकेंड फॉर्म आपने देखा होगा, तो सेकेंड फॉर्म में क्या करते हैं, डबल पी ई डी लगा देते। तो कभी कभी आपने सोचा है स्टॉप वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, तो यहाँ डबल पी क्यों किया गया है? लास्ट में तो सिर्फ ई डी लगता है, तो डबल पी क्यों किया गया है? आपने कभी ऐसा सोचा है? नहीं सोचा है तो आज सोचने पे मजबूर हो जाएंगे आप। चलिए अब ट्रिक सीखते हैं कि आखिर ऐसा क्यों होता है। एक एक करके सारे ट्रिक सिखाऊंगी, सभी को जड़ से खत्म कर दूंगी। पहला रूल नंबर वन हमारा क्या कहता है, रेगुलर वर्ब। रेगुलर वर्ब समझते हैं कि अंत में कॉन्सोनेंट प्लस वाई हो। कॉन्सोनेंट यानी कि जो वॉवल्स, पांच हमारे वॉवल्स होते हैं, पांच हमारे वॉवल्स को छोड़कर जितने बच जाते हैं वो सारे हमारे कॉन्सोनेंट होते हैं। तो कॉन्सोनेंट प्लस वाई रहने पर वाई को आई में बदल कर ईडी जोड़ा जाता है। अब आपने सोचा वाई को क्यों बदला जाता है? जैसे ये आर आपका क्या है, आर आपका कॉन्सोनेंट है, तो वाई को हम चेंज कर देंगे, आई बना देंगे, तो हमारा कैसे बन जाएगा, D R I E D लगा देंगे। समझ गए वाई को क्यों बदला जाता है? क्योंकि कॉन्सोनेंट प्लस वाई रहने पर वाई को चेंज कर दिया जाता है, आई में बदल दिया जाता है। अब आपके सेकंड फॉर्म जो रहते हैं, थर्ड फॉर्म भी सेम रहते हैं, है ना। चलिए अब सभी को ड्राई का मतलब क्या होता है, सूखा होता है। Second form dried and third form dried. Try को होता है कोशिश करना, वाई को आई बदल देंगे, ईडी लगा देंगे, ट्राइड एंड थर्ड फॉर्म भी हो जाएगा ट्राइड। नेक्स्ट है डिनाई। डिनाई का मतलब होता है अस्वीकार करना। इसका अगर सेकेंड फॉर्म बनाएंगे तो हो जाएगा डिनाइड एंड थर्ड फॉर्म भी होगा डिनाइड। नेक्स्ट है कैरी। कैरी मतलब होता है धोना। जब इसका सेकेंड फॉर्म बनाएंगे तो हम डबल आर तो लिखेंगे, वाई को आई में बदल देंगे और एडी लगा देंगे। कैरी का कैरिड हो जाएगा, थर्ड फॉर्म भी कैरिड हो जाएगा। समझ गए? अब आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा कि वाई को कब चेंज करना है। जब कॉन्सोनेंट प्लस वाई रहे तो आप वाई को चेंज करके आई में बदल देना। तो चलिए अप्लाई को आप चेंज करो, इसका आंसर कमेंट बॉक्स में करो, फटाफट आपकी भी रिवाइज होते जाएगी। चलिए सेकेंड रूल हमारा क्या कहता है, सेकेंड रूल समझते हैं। गाइस इन सब की पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, आपको बस मेरे साथ समझना है कि रूल क्या है। उसके बाद आपको verbs की फॉर्म मिल जाएगी, आप उससे प्रैक्टिस कर सकते हो, उसे प्रैक्टिस कर लोगे तो आप कभी verbs के फॉर्म को आपको याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप, आप फर्स्ट फॉर्म को देखकर ही सेकेंड और थर्ड फॉर्म बनाना सीख जाओगे। रूल नंबर सेकेंड है, जब अंत में वॉवल और वाई रहे, वॉवल वॉवल और वाई रहता है तो वाई को आई में नहीं बदलना पड़ता। जैसे वाई से पहले क्या आपका वॉवल है ना, हमारा वाई को कब चेंज करना था, जब कॉन्सोनेंट प्लस वाई हो तो वाई को आई में बदल दिया जाता है। बट अगर वॉवल प्लस वाई हो तो वाई को नहीं बदला जाता है, वाई को एज इट इज रखा जाता है। इसीलिए ये ऐसे बन जाता है प्लेड and played. अब समझे वाई को क्यों नहीं चेंज किया गया है, क्योंकि ये वॉवल प्लस वाई है। प्रे, प्रे यानी कि प्रार्थना करना, अगर इसका सेकेंड फॉर्म बनाए तो एज इट इज वाई उतर जाएगा, prayed and prayed. Same enjoy का अगर मतलब होता है आनंद लेना, इसका सेकेंड फॉर्म क्या हो जाएगा, इसका सेकेंड फॉर्म हो जाएगा एंजॉयड, एंजॉयड। अब आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा कि वाई को कब चेंज करना है और कब चेंज नहीं करना है। अनॉय का मतलब होता है चिढ़ाना, इसका सेकेंड फॉर्म हो जाएगा अनॉयड एंड थर्ड फॉर्म भी हो जाएंगे हमारे अनॉयड, ठीक है। एंड डिस्ट्रॉय का मतलब होता है नष्ट करना, तो ये आप कर लेना, आपकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी, समझ में आ जाएगा। गाइस देखिए यहाँ पे हम क्या सीख रहे हैं कि वर्ब का सेकंड और थर्ड फॉर्म कैसे बनाया जाता है, बट जानते हैं वर्ब का फोर्थ फॉर्म और फिफ्थ फॉर्म बनाने का भी तरीका होता है। सभी टीचर ने आपसे यही कहा होगा, मैंने भी आपसे यही कहा है कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी ऐड कर दो, वर्ब का फोर्थ फॉर्म बन जाएगा। बिल्कुल गलत। हाँ ये सही है कि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आपको आई एन जी ऐड करना है, लेकिन आई एन जी ऐड करने का भी रूल होता है। मैंने एक ही वीडियो में सारे रूल कवर नहीं करवाया है। वर्ब का फोर्थ फॉर्म और फिफ्थ फॉर्म कैसे रेडी किया जाता है ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। इसमें आप वर्ब का सेकंड और थर्ड फॉर्म बदलना सीख जाओ। अगर एक ही साथ मैं आपको बताने लगी तो खिचड़ी बन जाएगा, आपको समझ में नहीं आएगा कौन सा रूल कहाँ अप्लाई करे, ठीक है। तो इसलिए थोड़े थोड़े करके सीख, आपको ये प्रैक्टिस हो जाएगी, देन हम फोर्थ और फिफ्थ फॉर्म बनाना सीखेंगे। तो चलिए अब आगे देखिए रूल नंबर थर्ड क्या है। रूल नंबर थर्ड है, इसमें कुछ एक्सेप्शन होते हैं। से, पे, ले आदि इरेगुलर वर्ब पर यह नियम लागू, लागू नहीं होता है। ये रेगुलर वर्ब पे ना ये नियम लागू नहीं होता, ये एक्सेप्शन होते हैं, इस पे आपको कोई रूल लागू नहीं होता। यहाँ पे वॉवल प्लस आ, हमारा वाई है ना, अभी हम लोगों ने क्या देखा, कॉन्सोनेंट और वाई रहने पर वाई को आई में बदल दिया जाता है, करेक्ट। सेकेंड रूल था हमारा वॉवल प्लस वाई रहने पर वाई को चेंज नहीं किया जाता है, बट यहाँ वॉवल प्लस वाई रहेगा फिर भी इसको चेंज कर दिया जाएगा, ये एक्सेप्शन होता है। बस ये तीन वर्ब है जो आपको याद करने होंगे, इनमें कोई रूल लागू नहीं होता है, इनमें आपको याद करना होगा, ठीक है। कुछ कुछ आपको याद रखना होगा, बाकी सारे रूल के हिसाब से बनते हैं। तो से का सैड हो जाएगा एंड थर्ड फॉर्म भी सैड हो जाएगा, ठीक है। पे होता है हमारा वेतन, अगर हम इसका सेकेंड फॉर्म करने जाए तो पेड हो जाएगा एंड थर्ड फॉर्म भी हमारा पेड हो जाएगा। ले, ले का मतलब होता है बिछाना या लिटाना, इसका आंसर आप देना, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे कि इसको कैसे बनाया गया है। चलिए नेक्स्ट देखिए रूल नंबर फोर्थ क्या है। जब एक सिलेबल वाले रेगुलर वर्ब के अंत में सी वी सी रहता है तो लास्ट वाले लेटर को डबल करके ए डी लगाया जाता है।
अब ये सिलेबल क्या होते हैं? आप में से काफ़ी स्टूडेंट को पता होगा सिलेबल क्या होते हैं और काफ़ी स्टूडेंट को नहीं पता होगा कि सिलेबल क्या होते हैं। सिलेबल होते हैं one type syllable, two type syllable, three letter वाले सिलेबल, बहुत सारे सिलेबल होते हैं। तो मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ कि सिलेबल को आपको पहचानना कैसे है। सिलेबल को पहचानने के बहुत सारे नियम हैं, तो मैं आपको एक नियम बता देती हूँ। मैं यहाँ पर कुछ वर्ड लिख रही हूँ, आप ध्यान से देखिएगा। पहला वर्ड है पैट, यही हम लोगों ने लिख लिया पैट, ठीक है। सेकेंड है टुडे, थर्ड है हमारा ब्यूटीफुल, इंफॉर्मेशन, यूनिवर्सिटी। देखिए यहाँ पे अब इसमें हम लोग अब इसमें हम सिलेबल खोजेंगे कि सिलेबल क्या होता है। सिलेबल जैसे कि मान लीजिए आप इसे बोलिए, बोल कर देखिए पैट पैट, एक ही बार में आपने इसे बोल दिया, तोड़ तोड़ के बोल रहे कि फ ए ट, ऐसे आप नहीं बोल रहे ना, आप डायरेक्ट बोल रहे पैट, यानी कि ये एक सिलेबल वाले, ये एक सिलेबल वाले वर्ड है। अब सेकंड वाला बोलिए टुडे, आप क्या बोल रहे टू डे, दो सिलेबल आए ना, टू डे, टुडे, दो सिलेबल आया, यानी कि इसमें दो सिलेबल है। अब इसे बोलिए ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल, तीन सिलेबल आए ना, ब्यूटीफुल, इसमें आए तीन सिलेबल। अब इसमें देखिए, इसमें क्या है इंफॉर्मेशन, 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 तो ये चार सिलेबल हो गए। नेक्स्ट देखिए यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी, देखिए यू, यू अलग हो गया, यूनिवर्सिटी, इसमें क्या हो गया, फाइव सिलेबल हो गए हैं। तो ये होता है सिलेबल पहचानने का तरीका। तो यहाँ पे एक सिलेबल बोला गया है, एक सिलेबल, यहाँ पे सारे वर्ड को पढ़िए, pet, stop, drop, bag, rock, सब एक सिलेबल है ना, एक ही साउंड आ रहा है ना आपके मुंह से, ऐसा तो आप नहीं बोल रहे स्टॉप, ऐसे नहीं ना बोल रहे, अलग अलग करके तो नहीं बोल रहे, एक ही बार में आप डायरेक्ट बोल रहे हैं ना, तो ये एक सिलेबल होता है। दो सिलेबल होंगे तो आपको ऐसे बोलना होगा टू डे, पर्सन, डिसाइड, तो ये सारे दो सिलेबल के होते हैं। तो वो बात अलग है। तो आपको सिलेबल कैसे पहचानना है, इस तरह से आप पहचान सकते हैं। जितने भाग में आप उसे बोल रहे हैं वो सारे आपके सिलेबल होते हैं, ठीक है। ये आपको क्लियर हो गया। चलिए ये तो देख लिए। अब हमारा रूल कहता है कि जब एक सिलेबल वाले रेगुलर वर्ब, ये सारे एक सिलेबल वाले रेगुलर वर्ब है, इसके अंत में सीवीसी। अब सीवीसी क्या होता है? सीवीसी यानी कि सी मतलब कॉन्सोनेंट, वी मतलब वॉवल और सी मतलब कॉन्सोनेंट। देखिए आपके रेगुलर वर्ब को देखिए, पी ए टी पैट, तो पी आपका क्या है कॉन्सोनेंट, ए क्या है वॉवल, टी क्या है कॉन्सोनेंट। सीवीसी आ गया ना। जब सीवीसी रहता है तो लास्ट वाले लेटर को डबल करके ईडी लगाया जाता है।
अब आपको समझ में आ गया ना कब डबल करना है, जब लास्ट में सी वी सी आए और एक सिलेबल का वो रहे, मतलब उसको तोड़ तोड़ के नहीं बोलना है, एक ही बार में जैसे आप बोल देते हैं और उसके लास्ट में सी वी सी आए तो उसके लेटर को डबल कर दिया जाता है। तो हम इसे क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे पैट और टी को डबल टी करके पैटेड कर देंगे, ठीक है। एंड थर्ड फॉर्म भी सेम हो जाएगा। नेक्स्ट है स्टॉप। स्टॉप का मतलब होता है रोकना, तो यहाँ भी एक ही बार में बोल रहे एक सिलेबल का है और लास्ट में देखिए लास्ट वाले आप बोलोगे मैम यहाँ पर तो पहले सी है, कॉन्सोनेंट कॉन्सोनेंट वॉवेल कॉन्सोनेंट, मैंने क्या बोला अंत में, अंत यानी कि लास्ट में, तो एस को छोड़कर लास्ट वाला देखिए सी वी सी है ना, तो मैंने क्या बोला था लास्ट वाला को छोड़कर, ठीक है, तो उतना आपको ध्यान नहीं देना, बस लास्ट वाला को ध्यान देना है। T O P C V C आ गया ना, तो इसमें भी डबल पी कर देंगे, स्टॉप्ड स्टॉप्ड, ठीक है। नेक्स्ट है ड्रॉप। ड्रॉप मतलब गिराना, ये भी सी बी सी है तो बोल देंगे ड्रॉप्ड एंड ड्रॉप्ड। बहुत इजीली आप पहचान पा रहे हैं ना किसमें क्या लगाना है। बैग मतलब होता है भीख मांगना, इसका सेकेंड फॉर्म हो जाता है बैग्ड एंड थर्ड फॉर्म भी हो जाता है बैग्ड। नेक्स्ट है रॉब मतलब लूटना, इस सेंटेंस इसका इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करना। आई होप आपको ये भी रूल पता चल गया होगा कि, कि वन सिलेबल क्या होता है, टू सिलेबल क्या होता है और लेटर को डबल कब किया जाता है। एक और चीज आपको ध्यान देना, नेक्स्ट रूल में देखते हैं। नेक्स्ट रूल नंबर फाइव है, अगर एक सिलेबल वाले रेगुलर वर्ब के बीच में दो वोवेल, क्या मैंने बोला दो वोवेल लेटर हो तो लास्ट वाले लेटर को डबल नहीं किया जाता है। मतलब हम लोगों ने क्या देखा था, कॉन्सोनेंट था, फिर वॉवल था, फिर कॉन्सोनेंट था, राइट। ऐसा ही तो था, ऐसा ही तो था हमारे रूल नंबर फोर्थ में। इसमें देखिए क्या है, कॉन्सोनेंट है, फिर यहाँ दो दो वॉवल है और फिर कॉन्सोनेंट है। तो अगर बीच में दो वॉवल आते हैं, दो वॉवल आते हैं तो लेटर को डबल नहीं किया जाता है। समझ गए? हाँ, आई होप आप समझ गए। तो चलिए इसको हम क्या बोलेंगे, सिट यानी कि बैठना, हम बोल देंगे सीटेड। थर्ड फॉर्म भी हो जाएगा सीटेड। तो आपको समझ में आ गया डबल कब करना है। लुक मतलब देखना, इसका सेकेंड फॉर्म हो जाएगा लुक्ड एंड थर्ड फॉर्म भी हो जाएगा लुक्ड। कुक का मतलब होता है खाना बनाना, इसका सेकेंड फॉर्म हो जाएंगे कुक्ड एंड थर्ड फॉर्म भी हो जाएंगे कुक्ड। नेक्स्ट है क्लीन मतलब सफाई करना, तो ये आप फ्रेम करना। चलिए नेक्स्ट रूल देखें। रूल नंबर सिक्स कहता है यदि रेगुलर वर्ब में दो सिलेबल दो सिलेबल, ठीक है, दो सिलेबल, समझ रहे हैं ना, का हो तो अंतिम सिलेबल सी बी से पूरा होता है, यानी कि लास्ट वाले सिलेबल सी बी सी से पूरा होता है तो तथा स्ट्रेस्ड हो तो लास्ट लेटर को डबल करके एडी लगाया जाता है। एकदम ध्यान से समझिए मेरी बात, सभी एकदम क्लियर कर दोगे, एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगे सारे कॉन्सेप्ट अगर आपने ध्यान दिया तो। यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, दो सिलेबल। अब बोल के देखते हैं, और बैट, इसका क्या साउंड हो रहा है, ओ बैट, यानी कि इसमें दो सिलेबल है ना, हाँ दो सिलेबल है। अंतिम सिलेबल सी वी सी से, सी वी सी से पूरा होता है, ये हुआ सी वी सी, सी वी से पूरा हुआ अंतिम सिलेबल, और स्ट्रेस दिया जाता है यानी कि जोड़ दिया जाता है। अब इसे क्या बोलेगा, अ बैट, ऐसे नहीं बोलेगा, आप बोलोगे अ बैट। बैट को क्या कर रहे हैं, जोड़ दे रहे हैं ना, स्ट्रेस दे रहा है। A bat, a lot, prefer, permit, तो जोड़ दे रहे हैं आप, डायरेक्टली बोल रहा है परमिट, प्रेफर, ऐसे नहीं बोल रहा, ठीक है, एकदम जोड़ देकर, स्ट्रेस देकर बोल रहा है। तो स्ट्रेच जब देंगे तो लास्ट वाले लेटर को डबल कर देंगे। याद रहे जब दो सिलेबल हो, यानी कि दो सिलेबल आते हैं और सी वी सी से पूरा होता हो और लास्ट वाले को हम जोड़ देकर बोलते हैं तो लास्ट लेटर को डबल करके ईडी लगाया जाता है, ठीक है। चलिए लगाते हैं। और बैट यानी कि उकसाना, तो हम इसे बोल देंगे अबेटेड, अबेटेड एंड अबेटेड, ठीक है। नेक्स्ट है अलॉट, अलॉट यानी कि अंश देना, तो हम इसे बोलेंगे अलॉटेड। अंश देना यानी कि कुछ हिस्सा देना, ठीक है, कुछ हिस्सा देना किसी चीज का। इसका थर्ड फॉर्म पे हो जाएगा अलॉटेड। नेक्स्ट है प्रीफर, प्रीफर, फॉर, एकदम जोड़ देकर बोल रहे, स्ट्रेस दे रहे हैं, पसंद करना, जैसे कोई बहुत चीज हम किसी के सामने रख देते हैं और बोलते हैं ना आप क्या पसंद करेंगे, मतलब आप क्या प्रेफर करेंगे, ठीक है। तो प्रेफर करना यानी कि पसंद करना, इसे हम बोल देंगे प्रेफर्ड, डबल आर कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर सॉरी, यहाँ पर तो मिस्टेक हो गया, डबल टी होगा, प्रेफर्ड एंड प्रेफर्ड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है परमिट। परमिट यानी कि आज्ञा देना, इसका भी आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। ये आपको समझ में आ गया कि डबल डबल कब करना है, जब हमारा दो सिलेबल हो और अंतिम सिलेबल सीबीसी से पूरा हो और स्ट्रेस दिया जाता है तो वहां पे लेटर को डबल कर दिया जाता है। नेक्स्ट रूल में देख लीजिए, बहुत काम आएंगे। नेक्स्ट है रूल नंबर सेवन, अगर लास्ट सिलेबल अनस्ट्रेस्ड हो, अनस्ट्रेस्ड मतलब उस पर जोड़ ना दिया जाता हो, तो अधिकतर केस में लास्ट लेटर को डबल नहीं होगा।
मतलब इससे देखिए दो सिलेबल है, ओपन दो सिलेबल है ना, ओपन। लेकिन क्या हम ऐसे बोल रहे हो ओपन ओपन आप बोल रहे क्या? पेन को आप जोड़ देकर बोल रहे क्या? इंटर आंसर आप जोड़ देके तो नहीं बोल रहे, आप एकदम आराम से बोल रहे ओपन इंटर आंसर एकदम आराम से बोल रहे ना, जोड़ नहीं दे रहे, यानी कि अनस्ट्रेस्ड है, तो इसमें डबल नहीं किया जाएगा, ठीक है। ये सीबीसी से पूरा हो रहा है, देखिए ये भी सीबीसी से पूरा हो रहा है और ये भी दो सिलेबल का ही है, लेकिन ये अनस्ट्रेस्ड है, इस पे जोड़ नहीं दे रहे हैं हम, इसीलिए इसमें डबल नहीं होगा लास्ट लेटर। बहुत चीज एकदम माइनर माइनर सा डिफरेंस है, आपको याद रखना होगा। तो ओपन यानी कि खोलना, तो इसका सेकेंड फॉर्म हो जाएगा ओपन एंड थर्ड फॉर्म हो जाएगा ओपन। देखिए गाइस एक बार और आप वीडियो को अच्छे से वॉच कीजिएगा तो आपको ये अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। इंटर का मतलब होता है प्रवेश करना, इसका सेकेंड फॉर्म हो जाता है इंटर्ड एंड थर्ड फॉर्म भी हो जाता है इंटर्ड। अगर आपको नहीं समझ में आया तो अभी वीडियो को दोबारा देखिएगा, क्योंकि अगर सोचेगा कि आप बाद में देखेंगे तो बाद में आप काफ़ी कुछ भूल जाएंगे। तो आप अभी देख लीजिएगा, तो छोटे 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 डिफरेंस है, आपको एकदम आराम से समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है आंसर, उत्तर देना, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में करना। चलिए रूल हम लोगों ने सीख लिया, यही सारे रूल थे रेगुलर वर्ब के जो हम लोगों ने सीख लिया। I hope आपको सारे रूल पसंद आए होंगे और इसकी नेक्स्ट क्लास में जल्द लेकर आऊँगी जिसमें आप लोगों को फोर्थ फॉर्म और फिफ्थ फॉर्म में बनाना सिखाऊंगी, ठीक है, क्योंकि उस पर भी रूल होते हैं। अब देखिए, आप कभी सोचा, आपने कभी सोचा होगा कि रेगुलर वर्ब को भी याद करने के ट्रिक होते हैं? नहीं सोचा होगा। आपने सोचा होगा कि ईडी लगाया जाता है। जो जो मैंने छोड़ दिया, जैसे वर्क हो गया या फिर यूज़ हो गया, जैसे यहाँ पर देखिए एक वर्ड लिखा मैंने यूज़, अब लास्ट में ए होने के कारण इसमें ईडी नहीं लगाते हैं, हम इसका सेकेंड फॉर्म में सिर्फ डी लगा देते हैं। तो वो सब तो इजी चीज़ है, वो सब आप समझ जाओगे। ड्रीम यानी कि ख्वाब देखना या सपना देखना, dreamed, dreamed, dreaming, dreams. Arise मतलब जागना, अरोज, अराइजन, अराइजिंग, अराइजेस। बी यानी कि होना, बी का वॉज वर सेकेंड फॉर्म होता है, third form been, fourth form being and fifth form में आप इसका यूज कर सकते हो, ठीक है। बियर का मतलब होता है सहन करना, इसका क्या फॉर्म्स होंगे ये आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। बीट का मतलब होता है मारना, second form beat and third form beaten, fourth form beating, fifth form beats. Bite यानी कि काटना, बिट, बिटन, बाइटिंग, बाइट्स।
ब्रेक यानी कि तोड़ना, ब्रोक, ब्रोकन, ब्रेकिंग, ब्रेक। तो गाइस ये थे हमारे सारे verbs के फॉर्म। मैंने काफ़ी सारे आपके verbs को फॉर्म दे दिया है और आप चिंता मत कीजिए, इससे भी ज़्यादा मैं a to z जितने भी verbs के फॉर्म होते हैं मैं आप लोगों के लिए वो अरेंज कर रही हूँ। मैं उसकी भी वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी और उसकी पीडीएफ भी आप लोगों से शेयर करूँगी। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जब भी मैं verbs वाली क्लास अपलोड करूँगी आप तक आपको अपडेट मिल जाएगी और आप ठीक लाइव ज्वाइन कर पाएंगे। और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर ले ताकि इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सके। गाइस आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं मोटिवेट हो पाऊँ और आपको मेरे आपको रेगुलर वर्ब को याद करने की ट्रिक पसंद आई। आपको और भी ऐसी ट्रिक चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में, आप कमेंट में मुझे बताइएगा। मैं आपको हर टॉपिक की बेस्ट से बेस्ट ट्रिक समझाने की कोशिश करूंगी जिससे आप इजी वे में सारे ग्रामर के रूल को कवर कर पाएँ। गाइस अगर आपने इससे पहले वाली वीडियो को विजिट नहीं किया तो लेफ्ट साइड क्लिक करके इससे पहले वाली वीडियोज़ को विजिट कर लीजिए। और मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए कीप लर्निंग।